हे गाइस वेलकम बेक टू मैं यूटूब चैनल आई है मजराज प्रजवती और दोस्तों ये हमारे यूटूब कोर्स का सेकेंड पार्ट है और इस सेकेंड पार्ट बहुत जादा इंपोर्टन्ट है हर एक बिगिनर यूटूबर के लिए क्योंकि जब कोई यूटूब पर आता है काम करता है सोचता है कि मुझे वीडियो बनानी है लेकिन वीडियो बनाने से पहले कुछ ऐसी ऐसी बाते होती है जो हमें सीखना जरूरी है क्योंकि आप जानते होगे कि हर दम कोई भी काम स्टार्ट करने से लिए हमको जीरो से स्टार्ट करना होता है और जीरो से ल को optimize करना सारी की सारी ट्रिक बता के रखिए और सारी बाते बता के रखिए जो हर एक यूटुबर को beginner यूटुबर को काम आने वाली है इसलिए वीडियो को पूरा देखना अगर आपने पूरा वीडियो कस्टमाइज होती है और पूरी यूटुब चनल रसी पर चलती है इसलिए आपको यह सीखना बहुत जरूरी है क्योंकि मैं भी जब नया नया यूटुब पर आया था तो मैंने भी सारी की चीज़े की ती तो आपको भी करनी है तो देखो मैंने पॉइंट टो पॉइंट सबस्ट ज writes है और सच करते करोदें है तो क्रेट जिमल करोऊंट का यह अपने उपहल जाएगा इस पर जाने के वाद आपको एमेल स्टित करने कलिंगे साजिख चैयाइपर डाल दो उपको नहीं होगा क्योंकर जब एकाउंट करोगे उसके बाद यहांव कर नहींतिते है जब आप यहां से आज आओगे YouTube के dashboard पर आपको side में देखो एक sign मिलेगा इस पर click करना है और उसके वाज आपको जाना setting पर setting पर click करोगे तो आपके सामने यह वाला dashboard खुलेगा तो जब आप new email ID create करोगे तो आपके सामने created channel option आएगा यहां मैंने बनाया हुआ है तो यहां create a new channel को option आ रहाए ठीक है तो इसके वर मैं जैसे click करता हूँ click करने के वाज हमको यह पूछेगा का अपने अपनी चैनल को क्या डालना है यहां पर मैं channel create नहीं करने वारा हूँ मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि आपको करना कैसे है बस इतना ही करना है कि आपको यह channel create करोगे आपका channel create हो जाएगा आप उसके बाद मैं आपको बताता हूं करना क्या देखो मैंने लिखके रखा है Gmail account create हो गया YouTube channel create हो गई उसके बाद आपको करना है TubeBuddy को install क्योंकि TubeBuddy बहुत ज़्यादा काम होता है हमारे YouTube channel के लिए तो आपको यहां सर्च बार में जानर यहां लिख देना है आपको TubeBuddy लिखना है और सर्च कर देना है सर्च करोगे Official website आपके सामने आजाएगी इसको कर लेना है आपको open यह open होने के बाद आपको सीधा देखो यहां my account लिखा हुआ है यहां my account के जगा आपको signing देखेगा बस आपको signing पर क्लिक करना है signing पर क्लिक करोगे आपका YouTube channel इसके साथ हो जाएगा link लिंक हो जाएगा तो आपको यह देखो यह उपर red color का दिख रहा है इस तरीके साथ आपको यहां sign मिल जाएगा अगर ऐसा आजाए तो समझ लेना आपका YouTube बड़ी यहां link हो चुका है और दूसरा point के फिर हमको करना है हमारी channel को customize दोस्तों यह बहुत main main point है तो आपको ध्यान में रखना है ठीक है तो देखो मैं इसको करता हूँ back back जाने के बाद क्योंकि आप लोगों को पता है कि आप पूरा का पूरा beta studio में हो चुका है तो हम यहाद लोगों पर click करते है और यहाद लिखा हूआ your channel डिक है तो इस पर हम कर देता है your channel पर click ये अपने your channel click करने के बाद आपको यह customize channel मिलेगा इस पर आपको कर देना है इस पर क्लिक करोगे तो आपको एक नया dashboard खुल जाएगा और आपको नया देखने को मिलेगा आपके चल कर सब कुछ यहां देखने को मिल जाता है तो सभ से पहले आपको अपने channel कर art लगाना है और एक logo लगाना है ठीक है लोगो और वही आपको आठ लगाना है उसके बाद नीचे आप जैसे स्क्रॉल करोगे तो यहां होम लिखा है वीडियो लिखा है प्लेलिस्ट लिखा है लेकिन इन सब में आपको कुछ भी जाने जना है बेल चीज आपको अबाउट में जाना है और इस पर कर देना है एक क्लिक जैसे अबाउट पर क्लिक करोगे आपके सामने यह वाला एक डैसबॉर्ड खुलेगा तो यहां पर आपको दिखा रहोगा डिस्क्रिप्सन ठीक है तो यह डिस्क्रिप्सन में होता गया कि आपको सब्सक्रिप्सन मिलेगी तो आपको नीचे बिजनस लिखकर आपको इमेल डी डाल देना है ठीक है और यहां पर इसको कर देना है डन करोगे उसके बाद आपको नीचे यहां देखो पूछेगा फॉर्ड बिजनस इंक्वाईरी के लिए पूछेगा तो आपको अपनी यह डाल देना है लेकिन यहां जीमेल एकाउंट आपको वा औरिजनल नहीं डालना है क्योंकि हैक वगरा होने के बहुत चांसे बढ़ चुके हैं इसलिए आपको यहां कोई ऐसी इमेल एडी रखनी है जो आपके एडसेंस से लिंक ना हो और आपके यूटूब चैनल से भी लि चीज है ठीक है अब हम चलते हैं दूसरे तरह आपको यहां से कर देना इसको बैक हम अपने यूटूब चैनल के डैसबोड पर आ जाएंगे तो उसके बाद आपको यूटूब स्टूडियो लिखा है यानि बीटा स्टूडियो इस पर आपको करना के लिए क्योंकि सारा का सारा काम आपको बीटा स्टूडियो में ही करना पड़ेगा क्योंकि यूटूब क्लासिक मोड हो चुगा है इसलिए सारा का सारा काम आपको बीटा स्टूडियो में करना पड़ेगा तो देखो आपका यह बीटा स्टूडियो ऊपन हो चुगा है तो अब साइड में देख सकते हैं आपको सारे के सारे function यह मिल चुग है और आपको यह keyword मिल जाएगा कि आपको अपनी channel के लिए क्या keyword देना है जैसे कि आपका channel tag पर है तो आपको tag देना है और comma कर देना है फिर आपको technology लिखना है ठीक है तो आपको फिर comma देना है और यहांसे इसको comma लगा के side में कर देना है तो इससे क्या होगा कि आपकी channel कोई भ बाओगे तो आपको यहां मिल जागा made for kids का option तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि अगर आपका चैनल बच्चों के लिए है आपके वीडियो मर बच्चे आते हैं तो आपको यहां yes करना है अगर आपका चैनल बच्चों के लिए नहीं है आपका चैनल सिर्फ और सिर्फ tech category क सिम्पल आपको कर देना किडिए 700 Kiss ठीस धीक्राइब करते है और को कुछ नहीं करना है finnsक कोणिक्गा बच्चीज दर चैनल लिए प्स इतना डालना है और उसके बथ आपको लिंगित देना description जो आपको पता कि आपके description में वो लिख सकते हो अब अपने Instagram की Facebook की Twitter के link के डाल सकते हो आपका Amazon पर affiliate account है तो अपने affiliate का सारा का सारा चीज़ियां डाल सकते हो कि जो आप video upload करते हो तो आपके description में सारी की सारी चीज़ें आपको दिखाई जाएगी और यह title रहेगा कि जब आपको title डालने के जुरत नहीं रहेगी, automatic title आपका generate हो के आजाएगा लेकिन अगर आपका category अलग है आपको अपनी मर्जी से title डालना है तो आपको यह title नहीं डालना है अगर आपको title नहीं डालना है वह आप चाहते हो कि automatic title आजाए तो आपको यह कुछ भी लिख देना है आपका title यह automatic आजाएगा उसके बदा मीजे चलते हैं कि यह visibility बताएगा तो आपको visibility में public रहने देना है और tag यह tag क्या होता है आपकी channel को boost up करने के लिए tag होता है कि आपकी channel कौन से category की है और आपकी channel का क्या नाम है तो जैसे कि देखो मैंने अपनी channel का नाम डाल के रखा है पिर tricks लिखके रखा है पिर tips लिखके रखा है पिर motivation क्योंकि मैं motivation भी देता हूँ तो motivation भी लिखा है तो आप अपने channel के according जो आपको लिखना है वो आप यहां लिख सकते हो उसके बाद नीचे आपको permission को option मिल जाएगा कि आपको अपनी channel पर किसी और को admin बनाना है कि नहीं अगर आपके channel पर जादा लोग visit करते हैं यानि कि जैसे आपके घर में दो लोग manage करने वाले हैं तो आप उनको भी बना सकते हो अगर आपको email id हटानी है कोई नई email id बनानी है तो आप यह owner को change कर सकते हो यहां पर invite करेगा invite क्लिक करोगे तो आपका channel यहां उसके उस email id पर चला जाएगा उसके बाद आता है community अब community में क्या होता है कि मानलों के community में आपको लिखना है कि जो आपकी channel पर आपको गलत वलत बोलते हैं तो सारे लोगों को आपको क्या करना है हाइड कर देना है और आपको नीचे यह block word मिल जाता है कि जो आपकी video पर गाली अगरा देत दोस्तो यह जो basic setting है तो आपको इस सारी की सारी चीज़ा याद रखनी है और यह सारी चीज़ा आप याद रखोगे उसके बाद आपको चैनल पर काम करना है क्योंकि सारी बेजिक चीज़े अगर आप ध्यान में नहीं लोगे तो आपको YouTube पर काम करने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि आपको अगर YouTube पर काम करना है तो इस सारी चीज़ा आपको ध्यान में रखनी होगी चैनल आट लोगो अबाव डिस्क्रिप्शन टेक इस सारी के सारी चीज़े आपको करनी होगी तो दोस्तो बस आज के लिए इतना ही अब मैं नेस्ट पार्ट में मैं आपको सिखा आने वाला हूँ कि आपको YouTube पर वीडियो किस तरीके से अच्छी तरीके से अपलोड कैसे करना है टाइटल डिस्क्रिप्शन टेक सारी के सारी कैसे लगाना मैं पूरी प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ तो चलिए मिलत अगली वीडियो में जबत अगले जैहिन और वंद कि मात्राम